हेलो बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो लास्ट नाइन्थ क्लास का जो हमने लेक्चर लिया था वो था polynomials लेक्चर नंबर वन, जहां पर मैंने polynomials क्या होता है, उसके टाइप्स क्या होते हैं, कोफिशिएंट, डिग्री, फिर वैल्यू ऑफ अ पॉलिनॉमियल मैंने निकालना सिखाया था। आज जैसे मैंने कहा था ये चैप्टर जो है वो तीन से लेकर चार लेक्चर के अंदर कंप्लीट हुआ, काफ़ी बढ़िया चैप्टर है। आखिरी लेक्चर के अंदर मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट बाहर के क्वेश्चन आपको कराऊंगा। आज भी हम बेस बनाएंगे, आज थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। आज हम जानेंगे zeros of a linear polynomial कैसे निकाला जाता है, फिर एक पॉलिनॉमियल दूसरे पॉलिनॉमियल का फैक्टर है या नहीं ये कैसे पता चलेगा। तीसरी चीज़ आज हम करेंगे आइडेंटिटीज। ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इस चैप्टर का है वो है आइडेंटिटीज, वो करेंगे। अब आप सोचोगे सर आपने स्प्लिटिंग द मिडल टर्म और लॉन्ग डिवीजन स्किप कर दिया, तो बताऊंगा इस लेक्चर के अंदर कि उसका क्या होगा, आप पूरा लेक्चर देखना। चलो शुरू करेंगे। आ, आप अपनी नोटबुक्स निकाल कर ज़रूर बैठें, क्योंकि जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे हैं उनको पता ही है मैं साथ साथ आपको होमवर्क देता रहता हूँ, तो वो यहीं बैठ के हो जाएगा, दो मिनट का काम होगा और तुरंत आप सॉल्व करके कमेंट भी कर सकते हो, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि आपका भी इन्वॉल्वमेंट रहा रहेगा और क्लास मोनोटोनस नहीं होगी। चलिए जी शुरू करेंगे। तो आज how to find zeros of a linear polynomial. देखो linear, quadratic, cubic. Linear polynomial के एक जीरो होगा, क्वाड्रेटिक के मैक्सिमम दो होंगे, क्यूबिक के मैक्सिमम तीन होंगे। हम इस साल क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल को फैक्टराइज करना सीखेंगे यूजिंग आइडेंटिटीज और स्प्लिटिंग द मिडल टर्म या कॉमन लेकर। हम यहाँ पर क्यूबिक पॉलिनॉमियल को भी फैक्टराइज करने की कोशिश करेंगे, इधर बाय आइडेंटिटीज और बाय कॉमन लेना और बाय आपका लॉन्ग डिवीजन मेथड। ये सीखेंगे, वो बात अलग है, वो हम अगले लेक्चर में या आज देखते हैं क्या होगा। लेकिन लीनियर पॉलिनॉमियल बहुत ही सिंपल होता है, इसके जीरोज आप निकाल लोगे। आप इस साल क्वाड्रेटिक और क्यूबिक के जीरोज नहीं निकालोगे, हाँ लेकिन फैक्टर कर लोगे। अगर जीरोज निकालना ये वाला स्टेप है तो फैक्टराइजेशन इससे एक छोटा सा ऊपर का स्टेप है। ये आप टेंथ स्टैंडर्ड में सीखोगे, आप यहां तक इस साल सीख जाओगे। यानी आपने स्प्लिटिंग द मिडल टर्म की या कुछ भी किया, आइडेंटिटी लगाई, यहां तक फैक्टर हो गए, फैक्टर होने के बाद जीरो अगले स्टेप में आ जाएंगे। लेकिन इस साल जीरो निकालना नहीं सिखा रहे आपको, आपको इस साल सिर्फ और सिर्फ फैक्टराइज करना सिखा रहे हैं क्वाड्रेटिक का और क्यूबिक का। यहाँ पर हम लीनियर पॉलिनॉमियल को, क्योंकि वो ऑलरेडी फैक्टर्ड होता है, बेचारा एक ही होता है, उसके जीरो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आप निकाल पाओगे। फॉर एग्जाम्पल, बहुत आसान तरीका है बेटा, बहुत आसान। लेट से एक पॉलिनॉमियल दिया हुआ है आपको x प्लस फाइव। अब इसके जीरोस कैसे निकालोगे? आप पुट कर दोगे x प्लस फाइव को जीरो, तो x की वैल्यू माइनस फाइव आ गई, तो therefore minus five is zero of P x. देखो जीरो होता क्या है, बताया था ना मैंने लास्ट क्लास में। जीरो बहुत सिंपल सी चीज होती है कि अगर मैं इस पॉलिनोमियल के अंदर माइनस फाइव पुट करूं तो मेरी वैल्यू जीरो आ जाएगी, तो वो उसका जीरो हो गया। आप फाइंड कर रहे हो, ठीक है जी। मान लेते हैं एक पी एक्स आपको दिया हुआ है एक्स माइनस टू, तो आप पुट करोगे एक्स माइनस टू को जीरो, तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई टू, तो therefore two is zero of P x, ठीक है जी। और देखो अगर थोड़ा सा अजीब सा भी दिया हुआ है, मान लेते हैं सी एक्स प्लस डी दिया हुआ है, फाइव एक्स माइनस थ्री दिया हुआ है, कुछ भी दिया हुआ है, तो फिर आप वही पुट करना। बस आपको अगर एक लीनियर पॉलिनोमियल का जीरो निकालना है तो आपने उसको जीरो के इक्वल पुट कर देना है। डी वहां जाके नेगेटिव हो गया और सी वहां जाके डिवाइड हो गया, तो therefore x is equals to minus d by c is zero of polynomial. अब एक आप करके दिखाओ। हाँ जी, फाइंड जीरो ऑफ एक पॉलिनोमियल देता हूं फाइव एक्स प्लस टू, इसका निकाल के दिखाओ फटाफट। Five x plus two common करेंगे तुरंत, ठीक है जी, ओरल है, कर लेंगे। तो एक लीनियर पॉलिनोमियल को निकालने का एकमात्र तरीका क्या है, उसको जीरो के इक्वल पुट कर दो। कमेंट कर दिया होगा तो x की वैल्यू आ गई माइनस टू बाय फाइव, ठीक है जी। टू वहां जाके पॉजिटिव क्या हो जाएगा नेगेटिव, और फाइव वहां जाके हो जाएगा डिवाइड। तो linear of a sorry polynom zero of a linear polynomial निकालना बेहद आसान है, बेहद आसान है। चलिए बेटा आगे, चलो जी आगे बढ़ेंगे। अगला कार्यक्रम आज हमारा है कि हमें चेक करना है क्या ये वाला पॉलिनोमियल, क्या x प्लस वन इसका फैक्टर है या नहीं, ठीक है जी। अब बहुत आसान काम है, दोनों चीज़ों को जोड़ना है। देखो आपको एक पी एक्स दिया हुआ है, x cube x square x plus one, और मान लो एक जी एक्स दिया हुआ है, वो रहा एक्स प्लस वन। हमें चेक करना है क्या जी एक्स पी एक्स का फैक्टर है या नहीं है। इसको करने के दो तरीके हैं। पहला, इसको डिवाइड कर लो, डिवाइड इन द सेंस वही लॉन्ग डिवीजन वाला, ये भी सीखेंगे लेकिन आने वाली क्लासेस में। इसको बोलते हैं हम लॉन्ग डिवीजन, सिखाना तो पड़ेगा ही, चैप्टर पूरा नहीं होगा वरना, ठीक है जी। इसको डिवाइड करना तो हम सीखेंगे, लेकिन इसको बिना डिवाइड किए एक शॉर्टकट तरीके से भी किया जा सकता है, और टीचर्स यही कराएंगे आपको शॉर्टकट तरीका। वो वाला तरीका क्यूबिक पॉलिनोमियल को फैक्टर करने के लिए किया जाता है। तो ये एक तो आप डिवाइड कर लो, फैक्टर कब होगा, जैसे फॉर एग्जांपल एक, एक एग्जांपल लेता हूं, क्या टू जो है वो दस का फैक्टर है?
आप कैसे कह सकते हो कि two is a factor of ten? Because जब आप टू को टेन से डिवाइड करते हो, सॉरी टेन को टू से डिवाइड करते हो तो आपका रिमाइंडर जीरो आ जाता है। इसी प्रकार अगर मैं इसको इससे डिवाइड करूं तो मेरा रिमाइंडर क्या आएगा? जीरो, तो वो फैक्टर होगा। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आएगा तो फैक्टर नहीं होगा। तो एक सिलेबस में एक थ्योरम हुआ करती थी जिसका नाम है बेटा रिमाइंडर थ्योरम। वो अब सिलेबस से बाहर हो चुकी है, लेकिन हाँ उसका इस्तेमाल अभी भी है, ठीक है ना। तो जैसे आपको कुछ नहीं करना, सॉल्यूशन अगर मैं आपको बताऊं बहुत ही सिंपल है प्यारे बच्चों। सबसे पहले तो आपको पुट करना है डिवाइजर को जीरो, तो x की वैल्यू क्या आ गई बेटा? माइनस वन आ गई। अब आपने पुट कर देना है value of x in P x, यहां पुट कर दो। तो जहां जहां x है वहां पर माइनस वन पुट कर दो। तो माइनस वन का क्यूब, माइनस वन का square, minus one plus one, minus one plus one, minus one plus one, answer क्या आ गया? जीरो आ गया। तो कह सकते हैं yes g x is factor of P x. इतना ही सिंपल सा है। तो जी एक्स जो है वो पी एक्स का क्या है बेटा? फैक्टर है, क्योंकि हमारा रिमाइंडर या वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल जीरो आ गया। सिंपल है। तो जिससे डिवाइड कर रहे हो, यानी डिवाइजर को जीरो पुट करो, लीनियर होगा और ये हमेशा लीनियर मिलेगा आपको, ठीक है। लीनियर से डिवाइड करना है ना, तो लीनियर को जीरो पुट करो, एक्स की वैल्यू आ गई। इस एक्स की वैल्यू को क्वेश्चन में पुट कर दो, अगर आंसर जीरो आएगा तो यस, वरना नो। अभी आपकी एनसीईआरटी में जो सेकंड लास्ट एक्सरसाइज है उसके अंदर दो क्वेश्चन मिलेंगे आपको ऐसे, ठीक है जी। तो यहाँ पर ही पुट करते हैं। चलिए, पॉलिनोमियल दे रखा है आपको, x की पावर फोर, x का क्यूब, x का स्क्वायर, x प्लस वन, और जी एक्स यहाँ पर भी सेम है बाय चांस। तो पुट कर देंगे बेटा x प्लस वन को जीरो, x की वैल्यू क्या आ गई? Minus one. Put value of x in polynomial x, put कर दो भैया, माइनस वन, माइनस वन की पावर फोर, माइनस वन का क्यूब, माइनस वन का square, minus one plus one, one minus one, one minus one, one, cut गया, ये बच गया, तो नो, अब बिग नो, रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं आया। तो एक पॉलिनोमियल दूसरे पॉलिनोमियल का फैक्टर है या नहीं जानने के लिए दो तरीके, एक है डिवीजन, प्रॉपर डिवाइड करो polynomials को, एट सेवन में सीखा भी था, इस साल दोबारा सिखा दूंगा। तो आप डिवाइड करोगे रिमाइंडर जीरो आ जाएगा तो ओके है, वरना नहीं है। अगर डिवाइड नहीं करना चाहते तो बेस्ट तरीका ये है, गॉट इट। अब इसके एक दो क्वेश्चन एनसीईआरटी में होंगे, प्लीज आप वहां जाकर कर लेना। इसी की मदद से, बहुत सिंपल है ना, इसी की मदद से एक क्वेश्चन और कर सकते हैं। ये कह रहे हैं, क्वेश्चन अगर ढंग से पढ़ो तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the value of k। आपको के की वैल्यू निकालनी है। अगर ये जो है ये फैक्टर दिया हुआ है पी एक्स का, X minus one P x का फैक्टर है, फैक्टर है तो रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। आओ देखो, दो मेरे दो तुम्हारे, ठीक है ना। चलो तीन मेरे एक तुम्हारा, अब तो ठीक है। आओ तो पहला पार्ट पी एक्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जब मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन लाऊंगा सबसे ज़्यादा वैरायटी इन्हीं क्वेश्चंस की है। यहाँ तो बहुत बहुत बेसिक है, के की वैल्यू निकालनी है, वहाँ पे तो ऐसा होगा ए बी की वैल्यू निकालनी होगी और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हो जाएगा। ये वाले क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पेपर में आएंगे, ठीक है ना। तो अभी आज हम बेस बना रहे हैं, ये भी आ सकता है इन वन मार्क और पी टी यू टी, लेकिन इससे हैवी पार्ट भी है। और हमको जी एक्स क्या दे रखा है बेटा, एक्स माइनस वन, तो जी एक्स को जीरो पुट करेंगे, पुट करेंगे value of x in P x, same question है, वन पुट किया, वन का स्क्वायर वन और के, सिंस ये इसके फैक्टर थे तो रिमाइंडर क्या आना चाहिए बेटा, जीरो आना चाहिए। रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो मैंने इसको जीरो के बराबर रख दिया, तो two plus k equals to zero, k is equals to minus two. Bracket में रीजन दे सकते हो because g x is a factor of P x. Clear है बेटा? चले यहां पर देखो दोबारा question number two, P x दे रखा है। अब अंडर रूट देखकर हम लोग शहीद हो जाते हैं, जबकि कुछ भी नहीं है बेटा। ये आया और जी एक्स अभी भी वही है हमारा एक्स माइनस वन, ठीक है जी। फिर एक्स माइनस वन को जीरो पुट किया, वन आ गई, पुट कर देंगे value of x in P x, जहां जहां एक्स है वहां वन डाल दिया, टू वन का square k into one root two equals to zero, ये आया two plus k plus root two equals to zero, k की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू और minus root two. Got it? ठीक है जी। थर्ड पार्ट आप करेंगे, चलो वीडियो को पॉज करो और करो, फिर मैं कराता हूँ। बताओ मेरे लिखने से पहले लिख देना भैया, मजा तो इसी बात का है। ये आया k x square minus root two x plus one, देखते हैं किस में कितना है दम। एक्स माइनस वन को जीरो पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू वन आ गई, फिर वही स्टेटमेंट लिख देंगे, एक्स की जगह वन पुट करेंगे। अब बोलेंगे सर ने एक स्टेप खा लिया, चलो सर रुक जाते हैं। अब बताओ के की वैल्यू क्या होगी। हम्म, यह आया k minus root two plus one equals to zero, k की वैल्यू आ गई रूट टू माइनस वन। ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये वो नेगेटिव हो जाएगा। मुश्किल है क्या? तो के की वैल्यू निकालने वाले क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बट ये लेवल नहीं है, वन मार्क का लेवल है ये, लेकिन इसे अपग्रेडेड लेवल है जिसको जानने के लिए आगे के एपिसोड देखने पड़ेंगे। चलिए जी, तो इसी के साथ आपकी मेरे हिसाब से 2.1, 2.2 और 2.3 एक्सरसाइज खत्म होती है फ्रॉम न्यू बुक।
अब 2.3 के आखिरी के दो क्वेश्चन हैं, एक है फोर्थ क्वेश्चन, एक है फिफ्थ क्वेश्चन, दोनों में फैक्टराइज लिखा हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन में फैक्टराइज देखोगे, नीचे चार पॉइंट्स दिखाई देंगे, एनसीईआरटी खोल सकते हो, चार पॉइंट दिखाई देंगे, उसके अंदर चारों के चारों क्वाड्रेटिक हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में भी फैक्टराइज लिखा है, नीचे चार पॉइंट्स होंगे, चार पॉइंट्स ही बोलेंगे ना, हाँ चलो, चार क्वेश्चंस होंगे, सब पॉइंट्स होंगे, उसके चारों के चारों क्यूबिक होगा, ठीक है ना। तो एक क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन है क्यूबिक, एक होगा स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, एक होगा लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो वो हम सीखेंगे बाद में, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए हम एक अलग से क्लास लाएंगे जिसके अंदर हम आपको स्प्लिटिंग द मिडल टर्म और लॉन्ग, क्योंकि अगर ये वीक रह गया तो टेंथ और नाइन्थ दोनों वीक रह जाएंगे, ठीक है ना, बहुत जगह इस्तेमाल होगा बेटा। तो अभी हम बेस, बेसिक पढ़ रहे हैं, तो आज की क्लास के अंदर मैं इन्वॉल्व नहीं करना चाहता था, मैं चाहता था कि थंबनेल ही ऐसा बने, splitting the middle term and long division, ठीक है जी। तो स्प्लिटिंग द मिडल टर्म बहुत आसान है, लेकिन उसको कम से कम पंद्रह सोलह क्वेश्चन आपको एक क्लास में देखने पड़ेंगे, तब जाकर दिल में बैठता है वो। तो जिसको नहीं आता सिखा दूंगा, हंड्रेड परसेंट सिखा दूंगा, ठीक है जी। तो अभी फिलहाल आगे बढ़ रहे हैं। और अच्छा, आप मेरे, अगर आप मेरे पेड बैच वाले बच्चे हो और इस लेक्चर को देख रहे हो, या आप मेरे ऑफलाइन के बच्चे हो इस लेक्चर को देख रहे हो, ये बात उनको भी पता है कि वो मैं हमेशा लास्ट में कराता हूँ। मैंने अपने पेड बैच में आज से नहीं सोलह साल से मैं उसको लास्ट में ही कराता हूँ। पहले मैं ये दो क्वेश्चन छोड़ देता हूँ, आइडेंटिटीज 2.5 पूरी कराता हूँ, जो अब 2.4 बन चुकी है, पूरी कराता हूँ। उसके बाद एक स्पेशल दो क्लासेस लेता हूँ जहाँ पर मैं आपको लॉन्ग डिवीजन और ये splitting the splitting the middle term तो कम से कम कम से कम दस पंद्रह क्वेश्चन कराता हूँ आराम से, मज़ेदार तरीके से। अभी फिलहाल हम चलते हैं अपनी आइडेंटिटीज़ पर। तो बेटा आपको ना कुछ आइडेंटिटीज़ याद करनी है बड़े प्रेम से, और वो मैं लिख देता हूँ। देखो एनसीईआरटी के अंदर लिखी हुई हैं लेकिन कम लिखी हुई हैं, बाकी ढूंढनी पड़ेंगी, छपी हुई हैं लेकिन बनानी पड़ेंगी। तो ये मैं एक ही पेज पर, अच्छा मैं लिख कर क्यों लेकर आया, मैं लिख कर भी तो ला सकता था, वो मज़ा नहीं है। अब आप मेरे को लिखते हुए देखोगे, साथ साथ आप लिखोगे तो आपको याद हो जाएंगी, मुझे तो याद ही है। जैसे सबसे पहले आइडेंटिटी आती है बेटा x प्लस ए और x प्लस बी की, वो है x square plus a plus b x a into b. ये सेम होना चाहिए, ये दोनों अलग होने चाहिए। फिर आता है बेटा a प्लस बी का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर ये सभी को आती होगी यार, ये आइडेंटिटी तो सबको आती है, ये वाली भी, a माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b. फिर a square minus b square, ये भी आती होगी, a प्लस बी और a माइनस बी। अच्छा उल्टी भी लग सकती है, पता है ना। फिर यहां से थोड़ी सी नई शुरू हो जाएंगी, a plus b plus c का whole square, a square b square c square two a b two b c two a c या सी ए, एक ही बात है। फिर क्यूब में शुरू हो जाते हैं, a प्लस बी का whole cube, a cube plus b cube plus three a b a plus b.
Seventh, a minus b का whole cube, a cube minus b cube minus three a b a minus b. Eighth, eighth पीछे लिखते हैं, दोनों सेम हो जाएंगे ना फिर, एट्थ को हम पीछे लिखेंगे। Eighth, a cube plus b cube, yes ये अलग होती है, ए प्लस बी का होल क्यूब अलग बात है, a cube plus b cube अलग बात है। ये होती है बेटा a plus b, a square plus b square minus a b, याद रहे माइनस होता है इधर। सही नोट करोगे तो सही याद करोगे, गलत नोट करोगे तो याद भी गलत हो जाएगी। थोड़ा सा कॉन्शियसली करेंगे बेटा इसको, ठीक है जी, डन है। ये आ गई नाइन, फिर आती है टेन, सबसे इंपॉर्टेंट ये आती है बेटा a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की, ये होती है a plus b plus c, a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus a c. अगली क्लास तक याद रखना और फिर हम लोग इसका इस्तेमाल सीखेंगे। और एक मैंने स्पेशल बना रखी है, अगर a plus B plus C का सम जीरो आता है then a cube plus b cube plus c cube क्या हो जाएगा, थ्री ए बी सी। क्या हो जाएगा, थ्री ए बी सी। बात समझ में आ गई, गॉट it, ठीक है ना। तो यहाँ पर आ गया, इतना ही सिंपल है। ये ग्यारह आइडेंटिटी स्टेप्स पे याद कर लो, आज तीन चार लगाने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। अब आने वाले क्वेश्चन क्या है, आने वाला प्रश्न ये है कि आपको सूटेबल आइडेंटिटी चूज करनी है टू क्रैक दिस क्वेश्चन। अब जैसे जब भी आपके सामने क्वेश्चन आया, आपने सोचना है कि कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। अब यहाँ पर आइडेंटिटी लग रही है, उसको बॉक्स में डाल देना। मैं अब ऑब्वियसली बात है हर तो नहीं डालूंगा, लेकिन ये वाली तो डाल देता हूँ, x plus A x plus B. पहचानना पड़ेगा भैया, और देखो पहचान तभी होगी जब आप उसे याद करोगे। तो जैसे आपने यहाँ पर देखा x plus ए और x plus B, ये दोनों सेम है और ये दोनों अलग हैं। आइडेंटिटी अभी लिखवाई थी पहले वाली, x square a plus b x plus a b, ठीक है बेटा। तो पहले वाले का square a plus b x और ये आया ए और ये आ गया b, x square fourteen x plus forty plus forty. Clear है बेटा, सिंपल है। डायरेक्ट मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने बोला सूटेबल आइडेंटिटी। यहां पर भी देखा जाए तो बेटा सेम आइडेंटिटी है, x plus eight x minus ten, यही तो है।
यहाँ पर भी सेम आइडेंटिटी लगा दोगे, एक्स प्लस, अब बोलोगे सर यहाँ तो माइनस है, अरे तो क्या हो गया, देखो चलो यहाँ लिख देता हूँ इसको, x प्लस एट और x प्लस माइनस टेन लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो, चेक करो, कोई मुश्किल है क्या? आप आराम से देखो, x plus eight x plus minus ten, तो जो हमारा a है वो क्या है एट, और b जो है वो हमारा है माइनस टेन, क्या समझे? तो यहाँ पर आया एक्स स्क्वायर, a है एट और b क्या है बेटा हमारा माइनस टेन, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। किसने कहा था a और b पॉजिटिव ही होंगे, ऐसा तो नहीं लिखा था, तो a और b कुछ भी हो सकते हैं। हो गया x square minus two x minus eighty, clear है? ये वाला होमवर्क करेंगे, ठीक है जी। अब यहाँ पर अगर चलो ये भी होमवर्क, होमवर्क ही दे दें, हाँ ये तो होमवर्क देना चाहिए ना। देखो यहाँ पर भी ये दोनों सेम है, ये दोनों अलग हैं, तो सेम आइडेंटिटी से ये क्रैक हो जाएगा। This is your homework. Comment में जवाब जरूर लिखना भैया, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ, बच्चों को पता है, फिर मैं रिप्लाई भी करता हूँ भाई तुम ठीक हो या नहीं हो, क्या समझे। फिर यहाँ पर आइडेंटिटी देखेंगे, y square plus three by two, y square minus three by two. अगर आप गौर से देखो तो ये भी सेम है और ये भी सेम है, चेक करो। तो यहाँ पर आइडेंटिटी लगेगी a प्लस बी और a माइनस बी वाली, जो कि होती है a square minus b square, यानी पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर, y की पावर फोर और नाइन बाय फोर। अगर आपको हल्की सी भी दिक्कत हो रही है तो इस वीडियो को यहीं पॉज करके एक दो बारी आइडेंटिटीज रीड आउट कर लें। पहले पांच या छह तो कर ही लें, पहले सात तो कर लो, चलो ठीक है ना। फिफ्थ में देखो three minus two x, three plus two x, three minus two x, three plus two x, check हो गया बेटा, सेम आ गई identity, a minus b, a plus b, तो पहले वाले का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले का स्क्वायर, तो nine minus four x square, ये हमारा आंसर है। आइडेंटिटी एकदम सेम लग गई यहाँ पर, क्लियर है जी। इतना ही सिंपल काम है, आइडेंटिटी पहचाननी है, काम करना है। अब जैसे यहाँ पर देखो, मतलब मल्टीप्लाई नहीं करना, आइडेंटिटी से करना है। अब जैसे मैं आपके लिए एक आध करता हूँ, ये हो गया हंड्रेड प्लस थ्री और हंड्रेड प्लस सेवन, कौन सी आइडेंटिटी लगी? वही वाली, x प्लस ए और x plus b, x square a plus b x plus a b, तो x square a plus b x plus A B. ये आ गया एक दो तीन चार टेन हंड्रेड। अब बताओ ये सॉल्व कराओगे मेरे से? वन डब ट्रिप चार जीरो आ गए, ट्रिपल जीरो आ गया, ये आ गया one one zero two one, ये मेरा आंसर आ गया। क्लियर है बच्चों? फिर आया 95 और 96, 100 माइनस फाइव, हंड्रेड माइनस फोर भी कर सकते हो, या 90 प्लस फाइव और 90 प्लस सिक्स भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। होमवर्क सेम है ना काम बेटा, बिल्कुल ये क्या है, सेम है यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर देखेंगे ये है 100 प्लस फोर और 100 माइनस फोर, तो यहाँ लगी ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो क्या हो गया बेटा, A square minus B square, तो यानी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर माइनस सोलह, तो nine nine eight four is my answer. Clear है जी? कर लेंगे ना बेटा? तो भाई इतना ही सिंपल गेम है यार, स्टार्टिंग क्वेश्चन बहुत आसान है। अब देखो यहाँ पर a plus B plus C का whole square, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है बेटा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. अब आप देख रहे होगे सर आप बीच बीच में से क्वेश्चन छोड़ रहे हो, जो बच्चे एनसीईआरटी खोल के पढ़ रहे होंगे तो आप फैक्टराइज वाले क्वेश्चन छोड़ रहे हो। बेटा अभी तो मैं आइडेंटिटी सीधी लगानी सिखा रहा हूँ, अभी उल्टी लगानी भी सिखाऊंगा। मैंने कहा था इस चैप्टर के कई फेजेस हैं, तो अभी जो लग रहा है वो सीधी आइडेंटिटी लग रही है, अगली क्लास जो आएगी वो उल्टी वाली आएगी, चिंता मत करो, सारे क्वेश्चन कराऊंगा एनसीईआरटी के। X square four Y square sixteen Z square four X Y sixteen Y Z और एट जेड एक्स। आया आंसर? कुछ भी तो नहीं है, मल्टीप्लाई नहीं करना, आइडेंटिटी लगानी है। Got it? एक और करा दूं, कौन सा कराऊं? दोनों सेम ही है लगभग, इसको कराए थे, एक आप करना भैया, और भी है इसके पार्ट्स तो। ये आया बेटा देखो ए स्क्वायर, अब बी क्या है हमारा माइनस वाई, सी क्या है हमारा जेड, समझ ही गए होगे अब। ए बी बी सी और सी ए, ये आ गया हमारा फोर एक्स स्क्वायर, ये आ गया हमारा वाई स्क्वायर, ये हमारा Z square minus four X Y minus two Y Z plus four Z X आ गया।
मुश्किल, आइडेंटिटी पेलनी है बस और कुछ नहीं करना बेटा। और देखो अब यहाँ पर आया a plus b, a plus b का whole cube, a plus b का whole cube, a minus b का whole cube, a cube plus b cube plus three a b, a plus b, ये आइडेंटिटी थी बेटा। A cube plus b cube three a b और ए प्लस बी, ये आया eight x cube plus one six x two x plus one, eight x cube plus one twelve x square plus six x, answer. हाँ जी, क्या मजा है जीने में जब तक आग ना लगी हो रिश्तेदारों के सीने में। हाँ भाई कर लोगे? पता नहीं थॉट्स पीछे से रिश्तेदारों के आ रहे हैं। Two a minus three b का होल क्यूब कर लेंगे तो क्या है भैया, ए क्यूब, आइडेंटिटी याद हो गई होगी, minus b cube minus three a b फिर ए माइनस बी। डन। क्या आया? ये आया eight a cube minus twenty seven b cube minus eighteen a b two a minus three b. तो मल्टीप्लाई कर लेंगे, eight a cube twenty seven b cube छत्तीस ए स्क्वायर बी, हाँ या ना, minus minus plus fifty four a b square. ये इतना मल्टीप्लाई करना तो आता होगा यार नाइन्थ के बच्चे हो। आगे 99 का होल क्यूब, यार ये तो कोई भी कर लेगा, 100 माइनस वन का होल क्यूब कर लेंगे, ये आया 100 प्लस टू का होल क्यूब कर लेंगे प्यारे बच्चों। डन है, इतना ही था आज का सिस्टम। तो अगर आप देखो तो आपकी एनसीईआरटी के काफ़ी सारे क्वेश्चन हो गए आज, 2.5 के मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चन करा दिए। अगली क्लास देखो इतना ही पढ़ना होता है, धीरे धीरे हौली हौली करेंगे पॉलिनोमियल चैप्टर, थर्ड फोर्थ करा दिया, ये भी करा देंगे। कुछ बच्चों की नंबर सिस्टम के एक्स्ट्रा क्वेश्चन की डिमांड है, तो रैशनलाइजेशन का पूरा टॉपिक आएगा, एक्सपोनेंट पावर का पूरा टॉपिक आएगा, ये मेरा वादा है आपको, ठीक है ना। तो आपको बाकी सब्जेक्ट भी पढ़ने हैं और धीरे धीरे फ्रीक्वेंसी और बढ़ा दूंगा मैं अपने लेक्चर लाने की, ठीक है जी। तो कहानी क्या है, होमवर्क क्या है तुम्हारा, एक तो आपने 2.3 न्यू बुक के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, पुरानी में एक एक बढ़ा लेना, 2.3 उसमें 2.4 हो जाएगी और 2.5 इसके कुछ क्वेश्चन हुए हैं, इसके 1 2 3 तो आप कर लोगे, इसके फर्स्ट हो गया, अगर मुझे थोड़ा बहुत याद नहीं आ रहा, फर्स्ट हो गया आपका, थर्ड हो गया, देख लेना यार काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए, यहाँ तक आप क्वेश्चन कर लेना, ठीक है। बीच में जो फैक्टराइजेशन वाले हैं वो अभी आप स्किप कर सकते हो, आते हो तो बहुत अच्छी बात है, स्किप कर सकते हो क्योंकि मैं कराऊंगा अभी। Got it. मिलेंगे अगली क्लास में, आगे बढ़ेंगे इन टॉपिक्स को लेकर, पूरी 2.5 खत्म कर दूंगा, फिर एक क्लास फैक्टराइजेशन और एक्स्ट्रा क्वेश्चन की लगाऊंगा। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.